स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटुब चैनल एक्जाम वोरियर्स पे आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 20 ऐसे कोश्चन जो आपके आने वाले एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टेंट रहेंगे तो जिन भी स्टुडेंट के SSC CHSL का एक्जाम है उन्हें आज के कोश्चन याद जरूर कर लेने हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला कोश्चन है ICC Spirit of the Cricket Award of the Decade किन है चुना गया है सबसे पहले अगर हम बात करें decade की तो decade से अर्थ है 2011 से 2020 के मध्या ICC Spirit of the Cricket Award दिया गया है भारत के MS धोनी को यानिके महिंदर सिंग धोनी को मिला है ICC Spirit of the Cricket Award इसके अलावा ICC ने ही Sir Garfield Sobers Award for ICC Male Cricket ये दिया है विराट कोहली को आपको ये दोनों ही याद रखने है ICC Spirit of the Cricket Award MS धोनी को मिला है Sir Garfield Sobers Award विराट कोहली को मिला है इसके बाद अगर बात करें तो प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के द्वारा आयूश्मान भारत प्रधान मंत्री आरूग योजना जिसका नाम है सेहत ये कहां शुरू की गई है तो आपको याद रखने है जम्मू कश्मीर में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी ने आयूश्मान भारत प्रधान मंत्री आरूग योजना सेहत की शुरूआत की है अब इससे जुड़ा आपको एक और कोशन याद रखने हैं ये कोशन एग्जाम में ज़रूर पूछी जाते हैं आपको एक नाम दिए जाता है जिसी कि यहाँपर दिए जाएगा सेहत और आपसे पूछन आएगा इसमें H से क्या मीनिंग है यानि कि H का क्या मीनिंग है तो आपको यहाँ पर इसका full form भी याद रखनी है जो इस प्रकार है social endeavor for health and telemedicine ये इसकी full form है और आपको याद रखनी है चलते हैं अगले कोशिन पर आज का हमारा अगला कोशिन है डॉक्ट हर्षवर्दन और वर्तमान में भारत के नई चिकित्सा मंत्री कौन बने है तो आपको याद रखने मंसुक मांडवया भारत के नई चिकित्सा मंत्री बने है तो जब डॉक्टर हर्षवर्दन भारत के चिकित्सा मंत्री थे तब इनके द्वारा नियूमोसिल नाम की एक व important है और आपको याद रखना है इसके बाद सबसे important question कि भारत को सयुक्त राष्ट परिशद की तीन प्रमुक समीतियों की अध्यक्षटा सोपी गई है अब आपको यहां पर इन तीनों समीतियों के अध्यक्षता सोपी गई है यारे कि भारत इन तीन समीतियों की अध्यक्षता करेगा वे अगर बात करें सैउक्तराष्ट परिशत की तो सैउक्तराष्ट परिशत में भारत आचवी बार अइस्थाई सदस्य बना जैसा कि आप जानते हैं कि सैउक्तराष्ट जो Means सुरक्षा रखना है और याद रखिएगा कि सव्युक्त राष्ट परिशत की तीन समीतियों की अध्यक्षता करेगा भारत इन तीनों के नाम भी आपको याद रखने हैं क्योंकि हो सकता है यहापर कोई चोती एको समीति का नाम दे दिया जाए और आपसे पूछ रहा है कि निम्न में से भारत की समीति की अध्यक्षता नहीं करेगा तो आपको इन तीनों के नाम याद होनी चाहिए और इन तीनों के नाम आपको याद जरूर रखने हैं इसके अलावा अगर बात करें तो डिजिटल पेमेंट इंडेक्स को किसके द्वारा लॉंच किया गया है तो भारती रिज रिजरू बेंक ने डिजिटल पेमेंट इंडेक्स लॉंच किया है ये भी कोशन एक्जाम में पूछा रह सकते हैं आपको याद रखना है बात करें आरबियाई की तो आरबियाई की स्थापन हुई थी एक अप्रेल 1935 को एक अप्रेल 1935 को कॉलकाता में बश्चिम बंगाल की राज़दानी कोलकाता में रिजरू बेंक ऑफ इंडिया की स्थापन हुई थी इसके पहले गवर्नर कोन बने थे तो आपको याद रखने सर ओस्बोर्ण इसमित यानि की सर ए इसमित जो थे वो भारती रिजरू बेंक यानि के आरबियाई के पहले गवर्नर थे पहले भ आपको याद रखना है कि केरल के कोच्ची से करनाटक के मंगलूरू के मध्य गेस पाइपलाइन का उद्गाटन किया है प्रधान मंती नरेंदर मोधी जी ने पर आप किया गया है इसके बाद सबसे इंपोर्टन हैं हैंले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत कोन से इस्थान पर रहे हैं तो आपको याद रखने हैं कि हाली में हैंले पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया गया है जिसमें हमारा देश भारत 85 वे इस्थान पर रहे हैं और इ इसके बाद अगरम बात करें, प्राक्रम दिवस नेता जी की 125 वी जयनती पर मनाये गया है, यह किस दिन मनाये गया है, तो आपको याद रखना है 23 जन्वरी को, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 23 जन्वरी सन 1897 को, नेता जी सुभाज चंदर बोस का जन्म हुआ था, कोशन यह एक्जाम में पूछा गया और SSC CHSL में पूछा गया था, कि नेता जी सुभाज चंदर बोस का जन्म किस शहर में हुआ था, आप्शन थे कोलकाता और कटक, तो बच्चे यहाँ पर कन्फिज हो गए थे और आपको याद रखना है कि नेता जी सुभाज चंदर बोस क जन्म कटक में हुआ था, कटक जो की ओडिसा में, जबकि अधिकतर स्टुडेट ने इसका आंसर कोलकाता लगाया था, तो आपको याद रखना है कि नेता जी सुभाज चंदर बोस का जन्म हुआ था, कटक में जो की ओडिसा में है, साथ ही आपको ध्यान रखने कि जितने इंपोर्टेंट व्यक्ति हुए है, उनका जन्म किस शहर में हुआ है, ये कोशन भी आपको जरूर याद करने है, तो पराकरम दिवस तीस जन्वरी को पहली बार मनाये गया है, क्योंकि नेता जी सुभाज चंदर बोस की 125 वी जहिंती मनाई गई है, तीस जन्वरी 2020 को और पराकरम दिवस मनाया जाना शुरू किया गया है, इंपोर्डेंट और आपको याद रखना है, अगला कोशन है, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2.0 नीती आयोग ने जारी की है, और इसमें सभी राज्यों में से करनाटक शीरशेस्थान पर रहा है, और केंदर शाषित प इनोवेशन इंडेक्स जारी किसने की है, कौन सा राज्य शीरश पर रहा है, और कौन सा केंदर शाषित प्रदेश शीरश पर रहा है, तो ये सभी इंपोर्डेंट कोशन आपको याद रखने है, आज का हमरा अगला कोशन है, सोमनात मंदिर के ट्रस्ट के अध्यक्ष कोन तो आपको याद रखने है प्रद्धान मंदिर नरेंदर मोदी जी को सोमनात मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष पनाया गया है, सोमनात मंदिर है कहाँ पर तो ये है गुजरात में, और इसी के अध्यक्ष बने है नरेंदर मोदी जी, इंपोर्टेंट हो आपको याद रखने ह ये इसके अध्यक्ष बनने वाले दूसरे प्रधान मंत्री हैं। अगर हम बात करें पहले प्रधान मंत्री कौन थे तो मुरारजी देशाई। मुरारची देशाई जब 1977 में भारत के प्रधान मंत्री बने थे और ये सोमनात मंदीर ट्रस्ट के अध्यक्ष बनने वाले पहले प्रधान मंत्री थे और नरेंदर मुदी दूसरे प्रधान मंत्री बने है जिने बनाया गया है सोमनात मंदीर ट्रस्ट का अध्यक्ष ये कोश जाती है मामलों के मंत्री है और इनका नाम है अर्जुन मुंडा और इने ही श्रम सकती मंत्रा ले या श्रम सकती पोर्टल इनके द्वरा ही लौँच किया गया है। जाती ही चटी बार रास्टपती बन गए है योवेरी मुसेविनी ये कोशिन एक्जाम में जरूर पूचा जाएग और आपको याद रखना है। आपको याद रखना है कि बिहार राजने महामारी में नवाचार पूरसकार जीता है। ये पूरसकार का नाम है जिसका नाम है महामारी में नवाचार और ये जीता है बिहार रेन। भारत के 68 वे ग्रेंड मास्टर कौन बने है तो अभी मन्यू मिश्रा जो अभी मन्यू मिश्रा ही ये तमिलनाडू से है और यही भारत के 68 वे ग्रेंड मास्टर बने है आपको याद रखना है भारत के 68 वे ग्रेंड मास्टर अभी मन्यू मिश्रा बने है वह अगर बात करें तो 67 ग्रेंड मास्टर कौन थे तो 67 ग्रेंड मास्टर थे गोवा के लेयोन मेंडो का जो लेयोन मेंडो का थे वो 67 ग्रेंड मास्टर थे भारत के और अब 68 ग्रेंड मास्टर बने है अभी मन्यू मिश्रा इंपोर्टेंट है और आपको याद रखना है आजका मारा अगला कोशन हे एशिया का सबसे बड़ा high-speed testing track डेख कहा बना है तो आपको याद रखना है मध्य परदेश के इंदोर में एशिया का सबसे बड़ा high-speed testing track डेख बनाया गया है important और यह question exam में ज़रूर पुछा जाएग और आपको याद रखना है इसके बाद है कि launchpad योजना किस राज़ में शुरू हुई है तो यूवाओ को प्रशिक्षित करने के लिए और उन्हें रोज़गार के प्रधी प्रशिक्षिन देने के लिए मद्य परधेश राज्य सरकार नहीं launchpad योजना शुरू की थी तो यह हैं piece important question जो आपके आने वाले exam में ज़रूर पूछ जा सकते हैं और आपको इन question को याद ज़रूर कर लेना है अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे अगले 20 important question जो आपको पढ़ने हैं तो अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो like and share ज़रूर करें साथी वे सभी जो आज चैनल पर नए होने वीडियो अच्छा लगे उप्योंगे लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूले साथी बेल आइकन ज़रूर दबाईं जिसनी के आने वाले वीडियो की तुरण जानकारी आपको मिल सके थेंक्यू जैहिन जैबारत